सो हेलो गाइस, मैं हूं आपका भाई शेखू भाई, स्वागत करता हूं आप सभी को एक और न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो में। थंबनेल से तो आपको पता चल गया हो कि आज का हमारा टॉपिक क्या है, लेकिन यहाँ आता है एक और ट्विस्ट। आप लोगों को लगता होगा कि मैं Hayato versus Andrew means 1v1 custom खेलूंगा और जो जीतेगा वो सिकंदर और जो हारेगा वो, ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है गाइस। मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा कौन बेस्ट है, who is best, Andrew या फिर hayato कैरेक्टर। और मैं आप सभी का जितना भी डाउट है वो सब क्लियर करूंगा और आप लोगों को किस सिचुएशन में कौन सा कैरेक्टर को यूज करना चाहिए भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। एंड लास्ट, अगर आप hayato और andrew दोनों को एक साथ अगर यूज करते हो तो क्या होगा गाइस, सब कुछ पता चलेगा। वीडियो को एंड तक देखना, थोड़ा सा भी स्किप मत करना गाइस। सो हमारा पहला पॉइंट है कौन बेस्ट है, who is best, Andrew और hayato कैरेक्टर। यह आप लोगों को वीडियो के एंड में पता चल जाएगा गाइस। आप में से बहुत बंदे का डाउट होता है कि guys Andrew and Hayato character का एबिलिटी सेम है। मैं आप लोगों को क्लियर कर देता हूं, hayato एंड andrew कैरेक्टर का एबिलिटी बिल्कुल भी सेम नहीं है गाइस, दोनों का एबिलिटी अलग अलग है। hayato कैरेक्टर का एबिलिटी अगर मैक्सिमम एचपी से 10% एचपी अगर डिक्रीज होता है तो 10% आर्मर पेनिट्रेशन होगा, मींस एनिमी का वेस्ट कुछ काम नहीं आएगा, डायरेक्ट बॉडी में गोली लगेगा। ओके गाइस, और आप लोगों को hayato के साथ elite hayato भी मिल जाता है, जिसका एबिलिटी है 3.5% फ्रंटल डैमेज को रिड्यूस करेगा, मींस कम करेगा। अगर आपको hayato के बारे में फुल डिटेल्स में जानना है, फुल उसका ability test वाला वीडियो देखना है, then guys आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में गाइस लिंक मिल जाएगा। Then बात करते हैं andrew कैरेक्टर का एबिलिटी के बारे में। इसका एबिलिटी है वेस्ट का पावर को 12% इंक्रीज कर देता है। It means guys Andrew character अगर आप यूज करते हो तो आपका वेस्ट थोड़ा लेट में फटेगा as comparison to normal character, means other character. जैसे कि hayato कैरेक्टर है उसका भी एक elite hayato है, वैसे andrew का भी elite andrew है गाइस, अभी न्यू न्यू आया है। इसका एबिलिटी बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। अगर आप andrew कैरेक्टर को यूज करते हो और आपके पास वेस्ट है then 14% कम डैमेज गिरेगा गाइस आपके ऊपर, मींस 14% डैमेज रिड्यूस होगा। और अगर आप स्क्वाड में खेल रहे हो तो आपके टीममेट्स का 15% डैमेज गाइस रिड्यूस होगा। इसका मतलब ये है कि अगर आप andrew कैरेक्टर को यूज करते हो तो आपका टीममेट्स को भी फायदा होने वाला है गाइस। क्यों इंटरेस्टिंग है ना, और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा अगर आप वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देते हो तो। मैं कमेंट सेक्शन में एक और डाउट क्वेश्चन देखा था जो कि hayato और elite hayato अलग अलग है, ये आप लोगों को लगता है। मैं आप लोगों को क्लियर कर देता हूँ, अपडेट के बाद गाइस hayato और elite hayato का एबिलिटी मिक्स कर दिया गया है, जिसका नाम है arts of blades. Similarly Andrew और elite andrew का भी एबिलिटी गाइस मिक्स कर दिया गया है, जिसका नाम है वुल्फ पैक। सो ये डाउट भी आप लोगों का क्लियर हो गया गाइस। सो अभी हम बात करेंगे कि hayato और andrew को किस किस सिचुएशन में यूज करना चाहिए, मींस hayato को किस सिचुएशन में यूज करना चाहिए और andrew कैरेक्टर को किस सिचुएशन में यूज करना चाहिए। तो सबसे पहले अगर आप सोलो फुल मैप रैंक और 1v1 custom या फिर solo versus squad full map खेल रहे हो then आप लोगों को hayato कैरेक्टर यूज करना चाहिए। आप लोगों के लिए बेस्ट होगा hayato कैरेक्टर। क्यों बेस्ट होगा ये सोच रहे हो ना, तो सुनो।
Hayato character 10% armour penetration करता है। अगर आपको आर्मर पेनिट्रेशन के बारे में नहीं पता है then Hayato full details वाला वीडियो देख लो गाइस। और अगर आप क्लास स्क्वाड और squad full map rank push और 4v4 custom खेलते हो then guys आप लोग andrew कैरेक्टर को यूज कर सकते हो, क्योंकि अगर आप स्क्वाड मेंबर में सब बंदे andrew कैरेक्टर को यूज करते हैं तो 59% डैमेज रिडक्शन होगा। मींस एवरी स्क्वाड मेंबर का 59% गाइस जो डैमेज है वो कम गिरेगा उनके ऊपर। डिटेल्स में जानना है then आप लोगों को लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा गाइस। सो नेक्स्ट बात करते हैं hayato और andrew दोनों को एक साथ अगर यूज करने से क्या होने वाला है गाइस। अगर आप दोनों कैरेक्टर को एक साथ यूज करते हो तो सबसे पहले अगर आपके पास वेस्ट मींस आर्मर होगा तो andrew कैरेक्टर का स्किल काम आएगा, वेस्ट का पावर बढ़ा दिया जाएगा, मींस 12% इंक्रीज हो जाएगा और वेस्ट में कम डैमेज भी गिरेगा गाइस। अगर आपको एनिमी कोई अगर डैमेज देगा तो गाइस डैमेज मींस 14% डैमेज कम गिरेगा आपके ऊपर। Then Hayato के मदद से गाइस ओपोनेंट का एनिमी का वेस्ट कुछ काम नहीं आएगा गाइस, मींस 10% आर्मर पेनिट्रेशन होगा। सो अगर दोनों कैरेक्टर का एबिलिटी को एक साथ यूज करते हो तो बहुत ज्यादा खतरनाक हो जाएगा गाइस, मींस आपका वेस्ट हार्ड हो जाएगा और एनिमी का वेस्ट काम नहीं करेगा। सो अभी फिर से चलते हैं हमारे पहले पॉइंट की ओर जो कि है कौन बेस्ट है, who is best. अभी तो आप लोग क्लियर हो चुके हो, तो आपके तरफ से कौन बेस्ट है गाइस, hayato या फिर Andrew. In my point of view guys, for solo Hayato is best and for squad Andrew is best. तो आप अपना ओपिनियन कमेंट सेक्शन में बता सकते हो गाइस कौन बेस्ट है, hayato और andrew कैरेक्टर। सो ये था difference Hayato and Andrew character का। अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा कि Hayato and Andrew character combination क्या होना चाहिए। तो सबसे पहले क्लास स्क्वाड कॉम्बिनेशन है Hayato and Andrew and Caroline character. Hayato and Andrew के बारे में तो आप लोगों को पता है। लास्ट आता है जो कैरोलिन कैरेक्टर, जो कि एक पैसिव स्किल कैरेक्टर है जो स्प्रिंटिंग स्पीड इंक्रीज कर देती है जब आप शॉर्ट गन को होल्ड करते हो तब। और क्लास स्क्वाड में ज्यादा ज्यादा शॉर्ट गन यूज होता है, मींस M1987 या फिर मैक्स 7 या फिर M1014। सो ये तो था तीन पैसिव स्किल कैरेक्टर। और आपको जो एक्टिव स्किल कैरेक्टर यूज करना है वो आपका मर्जी, आप उकोंग, आलोक, क्रोनो के कुछ भी यूज कर सकते हो। जो भी एक्टिव स्किल कैरेक्टर है आपके पास वो आप लोग यूज कर सकते हो। नेक्स्ट आता है regular combination for full map. इस कॉम्बिनेशन में hayato और andrew कैरेक्टर के साथ आप मोको, मैक्सिम के लिए इन तीनों कैरेक्टर में से कोई भी एक कैरेक्टर को यूज कर सकते हो। जैसे कि मोको एनिमी का लोकेशन को टैग करता है एंड मैक्सिम फास्ट हीलिंग करता है एंड लास्ट आता है केली जो स्पीड को इंक्रीज करता है 6% तक। सो ये तो था थ्री पैसिव स्किल कैरेक्टर। अभी मैं आप लोगों को बोलूंगा इसके साथ आप लोगों को कौन सा एक्टिव स्किल कैरेक्टर को यूज करना चाहिए। फॉर रसर, क्रोनो और उकोंग, इन दोनों कैरेक्टर में से कोई भी एक कैरेक्टर को आप लोग यूज कर सकते हो। फॉर सर्वाइवर आलोक और के कैरेक्टर। ओके गाइस, सो ये था best combination for Hayato and Andrew character. तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। फिर मिलते हैं कोई अगले वीडियो में। hayato ability test वाला वीडियो अगर देखना है then left side video को क्लिक करो और andrew ability test वाले वीडियो अगर देखना है then right side video को क्लिक करो गाइस।